Hello everyone, greetings of the day, welcome back to the channel. मैं हूं Dr. Sahil Roy और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel AU commerce scholar में। दोस्तों, हम बीकॉम फर्स्ट ईयर की Advanced Accountancy को कवर कर रहे हैं, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट का Full Disclosure concept. जी हाँ दोस्तों, आज हम डिटेल में समझेंगे, जानेंगे कि भैया Full Disclosure concept क्या होता है। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे मीनिंग की कि भाई फुल डिस्क्लोजर का मतलब क्या होता है। तो इन्होंने कहा कि इस कॉन्सेप्ट के हिसाब से, as per this concept, all the events and transactions which are relevant shall be disclosed in the books of accounts and the financial statements. इन्होंने कहा कि Full Disclosure concept के हिसाब से जितने भी बिजनेस के अंदर इवेंट्स और ट्रांजैक्शंस होते हैं, ये सारे के सारे डिस्क्लोज होने चाहिए बुक्स ऑफ अकाउंट्स और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में। यानी अगर आप छोटे से छोटा खर्चा कर रहे हो तो उसका भी आपको फुल डिस्क्लोजर करने की जरूरत है। अगर आप कोई भी बात छुपाओगे, कोई भी इवेंट या कोई भी ट्रांजैक्शन छुपाओगे, तो फिर अकाउंटिंग करने का कोई रेलेवेंसी नहीं रह जाएगा, ठीक है, कोई मतलब नहीं रहेगा, क्योंकि वो आपको सही इंफॉर्मेशन नहीं दे पाएगा। तो Full Disclosure concept यही बताता है कि बिजनेस के अंदर आप कोई भी इवेंट करें, कोई भी ट्रांजेक्शन करें, चाहे जिस लेवल का करें, कैश में करें, क्रेडिट पे करें, चाहे छोटे से छोटा क्यों ना करें, आपको सारी चीजें सही सही बुक्स ऑफ अकाउंट्स और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नोट डाउन करनी है। The event may relate to the current और the subsequent accounting period. तो इवेंट आपकी करंट ईयर का भी हो सकता है, करंट फाइनेंशियल ईयर का भी हो सकता है, जैसे अभी 2022 चल रहा है, ठीक है, तो इस ईयर का भी हो सकता है, या सब्सिक्वेंट 2023 में भी आप, मतलब मान लीजिए आपने किसी चीज का एडवांस पेमेंट कर रखा है, प्रीपेड कर रखा है, तो वो भी आप लिखेंगे। वो यूज बाद में भले होगा, लेकिन क्योंकि आपने फ्यूचर के लिए आज ही प्रीपे किया है तो आप उसे क्या करेंगे, अभी ही नोट डाउन करेंगे। तो आपको सारा डिस्क्लोजर करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया मीनिंगफुल डिस्क्लोजर का मकसद क्या होता है, पर्पस क्या होता है Full Disclosure concept का। इन्होंने कहा कि जो यूजर्स होते हैं ना फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के, उन्हें सारी की सारी जानकारी या सारा का सारा इंफॉर्मेशन होना जरूरी है कि बिजनेस के अंदर कौन कौन से इवेंट्स हुए, कौन कौन से ट्रांजैक्शंस हुए, ताकि वो बिजनेस की रियल पोजीशन को जान सकें, ठीक है। The users of financial statements must be aware of all the relevant events and transactions to understand the real position of the business. तो बिजनेस की सही सही पोजीशन को समझने के लिए जो भी यूजर्स होते हैं ना फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को के उनको इन सारी चीजों की जानकारी होनी बहुत जरूरी है, जो भी बिजनेस में इवेंट्स या ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं। They must be aware of all these things, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब डिस्क्लोजर के बारे में बताया गया कि भाई डिस्क्लोजर होता क्या है। जो टर्म डिस्क्लोजर है means that a statement describing the events and transactions including the amount involved shall be added to the financial statement as a note therein. Disclosure में इन्होंने बोला कि जो भी चीज आप डिस्क्लोज करोगे, जो भी इंफॉर्मेशन आप डिस्क्लोज करोगे, ठीक है, ये एक तरीके का स्टेटमेंट है, किसी भी इवेंट या ट्रांजैक्शन को डिस्क्राइब कर रहा है उसके अमाउंट के साथ। आपको मालूम है कि जो भी हम अकाउंटिंग में काम करते हैं, जो भी नोट डाउन करते हैं, वो सारी की सारी चीजें फाइनेंशियल नेचर की होती है और जिसे हम मतलब क्वांटिफाई कर सकते हैं, जिसे हम नंबर के फॉर्मेट में लिख सकते हैं, वो सारी की सारी चीजें होती हैं। तो नंबर में हम नॉर्मली अमाउंट ही लिखते हैं अकाउंटिंग में जो भी हम लिखते हैं, ठीक है। तो टर्म डिस्क्लोजर क्या है कि एक तरीके का स्टेटमेंट है जो आपके जो भी बिजनेस में इवेंट्स या ट्रांजैक्शंस हुए हैं उसका अमाउंट आपको should be added to the financial statement as a note दे रहे हैं। उसे आपको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ऐड करके दिखाना है, एज अ नोट भी आप करके दिखा सकते हैं। जैसे फुट नोट होता है ना, नीचे आपने नोट डाउन कर दिया स्टार बना करके, वो सारी चीजें आपको डिस्क्लोज करनी है। इन्होंने कहा कि disclosure is not as same as accounting. Disclosure accounting की तरह सेम नहीं है। अकाउंटिंग का मतलब है accounting entries will be passed, ठीक है। Accounting means accounting entries will be passed, whereas in disclosure a mere statement is given, journal entry not passed. तो डिस्क्लोजर में एक स्टेटमेंट पास किया जाता है, कोई जर्नल एंट्री पास नहीं की जाती, ठीक है। तो ये डिफरेंस था। आइए इसका एक एग्जांपल डिटेल में समझते हैं। इन्होंने कहा कि एक लीगल सूट फाइल किया दूसरी कंपनी के खिलाफ क्योंकि उन्होंने कॉपीराइट का वायोलेशन किया, तो इसको हम एक्यूरेटली मेजर नहीं कर सकते, बट हमें it is a part of a financial statement जिसे हमें डिस्क्लोज करना बहुत जरूरी है। इन्होंने कहा कि जो लीगल सूट है filed against a company for violation of copyright shall be disclosed as a part of their financial statement, though it cannot be measured accurately, क्योंकि हम इसे एक्यूरेटली मेजर नहीं कर सकते, ठीक है। एक्सेप्शंस कुछ हैं। एक्सेप्शंस में इन्होंने कहा कि कन्वेंशंस ऑफ मटीरियलिटी और कंजर्वेटिज्म, ये दो एक्सेप्शंस है Full Disclosure concept के, क्योंकि इसके कुछ रीजंस हैं जो कि इस हिसाब से हैं। पहले हम बात करेंगे मटीरियलिटी वर्सेस फुल डिस्क्लोजर का, ठीक है। इन्होंने बोला कि as per full disclosure all relevant events and transactions must be disclosed. Business के हिसाब से, मतलब इस कॉन्सेप्ट के हिसाब से, Full Disclosure concept के हिसाब से जो भी रेलेवेंट इवेंट्स या ट्रांजैक्शंस होते हैं वो सारे के सारे डिस्क्लोज किए जाते हैं। लेकिन मटीरियलिटी कॉन्सेप्ट के हिसाब से accounting principles to be applied on the material events and transactions and not for all. Material events और ट्रांजैक्शंस किसे कहते हैं? जो भी बिजनेस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। जैसे मान लीजिए बिजनेस के ऑपरेशंस जो आप बिजनेस में रोज करते हैं, ठीक है, जो बिजनेस को डायरेक्टली अफेक्ट करता है वो मटीरियल इवेंट्स या ट्रांजैक्शंस हो गया, ठीक है। तो मटीरियलिटी के हिसाब से वो Accounting principles अप्लाई किए जाएंगे जो मटीरियल इवेंट्स या ट्रांजैक्शंस को अफेक्ट करते हैं, ना कि सारे के सारे। डिस्क्लोजर में क्या बोला कि सारे के सारे इवेंट्स और ट्रांजैक्शंस आप डिस्क्लोज करेंगे। मटीरियलिटी में क्या बोला कि आप सिर्फ वही Accounting principles को अप्लाई करेंगे जो मटीरियल इवेंट्स और ट्रांजैक्शंस को अफेक्ट करेंगे, ना कि सारे के सारे, ठीक है। ये पहला एक्सेप्शन। हमारा अगला है कंजर्वेटिज्म वर्सेस फुल डिस्क्लोजर। अब फुल डिस्क्लोजर तो आप जानते हैं कि as per full disclosure concept all the relevant events and transaction must be disclosed. Full disclosure concept के हिसाब से सारे के सारे इवेंट्स और ट्रांजैक्शंस को हमें डिस्क्लोज करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है। और कंजर्वेटिज्म के हिसाब से वही इवेंट्स और ट्रांजैक्शंस को डिस्क्लोज किया जाएगा which lead to possible losses must be accounted and disclosed. ठीक है, जहां लगता है कि भैया यहाँ पे हमें नुकसान होने वाला है या नुकसान हो ही सकता है तो हम वही लिखेंगे, ठीक है, और उसे डिस्क्लोज करेंगे। अनरियलिस्टिक प्रॉफिट हम नहीं लिखेंगे ना डिस्क्लोज करेंगे, ठीक है। तो ये कंजर्वेटिज्म और फुल डिस्क्लोजर है। तो यहाँ पे देखिए कंजर्वेटिज्म में कुछ चीजें नहीं लिखी जा रही हैं, छोड़ी जा रही हैं, लेकिन फुल डिस्क्लोजर में हर एक चीज बिना छोड़े हम लिखेंगे, ठीक है। दोस्तों I hope and believe कि जो कॉन्सेप्ट है फुल डिस्क्लोजर का आपको क्लियर हो गया होगा। On this note, thank you so much for watching this video. Video से कुछ सीखने को मिला तो लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much, have a good day and all the best for your examinations.